नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Asia News India में और मैं हूं आपके साथ संजना। कोरोना और मंकीपॉक्स के बीच अब powassan virus ने बढ़ाई चिंता, जानिए क्या है इसके लक्षण। दुनिया अभी कोरोना वायरस और मंकीपॉक्स वायरस के खतरे में उभर नहीं पा रही कि अब एक और वायरस ने दस्तक दे दी है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्वास्थ्य अधिकारियों ने टिक जनित powassan virus के संक्रमण से कनेक्टिकट की एक महिला की मौत की जानकारी दी है। दुनिया अभी कोरोना वायरस और मंकीपॉक्स वायरस के खतरे से उबर नहीं पा रही थी कि अब एक और वायरस ने दस्तक दे दी है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्वास्थ्य अधिकारियों ने एक टिक जनित powassan virus के संक्रमण से कनेक्टिकट की एक महिला की मौत की जानकारी दी। राज्य के सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग के अनुसार मरने वाली महिला की उम्र 90 वर्ष थी और वह न्यू लंदन काउंटी में रहती थी। वह मई की शुरुआत में इस वायरस की चपेट में आई थी और 17 मई को उसकी मौत हो गई। बताया जाता है कि इस साल कनेक्टिकट में इस वायरस की चपेट में आने वाले वह दूसरी महिला थी। हालांकि अभी तक किसी की मौत नहीं हुई थी। आइए आपको बताते हैं इस वायरस से जुड़ी हर जानकारी। powassan virus क्या है? एक्सपर्ट ने अपनी स्टडी में बताया है कि powassan virus एक फ्लैबी virus है जो टीकों द्वारा पोषित होता है। powassan virus ज़्यादातर उत्तरी अमेरिका और रूस के सुदूर पूर्व में पाए जाते हैं। powassan virus का नाम ओंटारियो के powassan शहर के नाम पर रखा गया है, जहां पहली बार 1958 में एक युवा लड़के में इसकी पहचान की गई थी। बाद में उसकी इस वायरस से मौत भी हो गई थी। उत्तरी अमेरिका में जो powassan virus पाए गए हैं उसके दो प्रकार होते हैं, एक है लाइनेज वन और दूसरा लाइनेज टू। powassan virus कैसे फैलता है? अमेरिका स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि वायरस से संक्रमित एक टीक के काटने से लोगों को powassan virus की बीमारी हो सकती है। डीपीएच आयुक्त मनीष जुथानी ने बताया कि यह घटना हमें याद दिलाती है कि अब टीक काटने को रोकने के लिए कार्रवाई करने की ज़रूरत है। क्या है इसके लक्षण? powassan virus से संक्रमित कई लोगों में कई लक्षण देखने को नहीं मिले हैं, जबकि कई लोगों में इसके हल्के फुल्के लक्षण ही दिखाई दिए हैं। डॉक्टरों की माने तो इस वायरस से पीड़ित होने पर बुखार, सिरदर्द, उल्टी, कमजोरी, दौरे, एन्सेफेलाइटिस, मेनिंजाइटिस आदि की समस्या होती है। गंभीर बीमारी वाले मरीजों में सिरदर्द और मेमोरी लॉस से संबंधित समस्या होती है। इस वायरस से मौत का खतरा कम है। powassan virus का इलाज कैसे करें? यदि किसी व्यक्ति को लगता है कि उसे वायरस है तो उसे प्राथमिकता के आधार पर फौरन डॉक्टर से मिलना चाहिए। इस वायरस के इलाज के लिए कई विशिष्ट दवा नहीं है।
डॉक्टर अलग-अलग दवा आपको लिखते हैं, इसलिए डॉक्टर से परामर्श जरूरी है। धन्यवाद। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए Asia News India के साथ।